नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel Dhanraj shorthand academy steno classes में। दोस्तों, आज के Dictation बहुत ही महत्वपूर्ण एवं परीक्षा उपयोगी Dictation है और 50 Dictation की यह सीरीज़ का पांचवा Dictation है। तो आइए स्टार्ट करते हैं Dictation। Dictation की पीडीएफ आपको हमारे Telegram channel Dhanraj shorthand academy पर मिल जाएगी। Be ready for Dictation, start within five second. Start. अध्यक्ष महोदय, आपका बहुत बहुत धन्यवाद। यह जो मामला है यह सत्रह प्रतिशत नौकरियों में आरक्षण का पूरक है। विराम। अगर पिछड़े वर्ग के बच्चे पढ़े लिखे नहीं सकेंगे तो उनके लिए नौकरियों में जो सत्रह प्रतिशत आरक्षण का प्रावधान है वहाँ तक नहीं पहुँच पाएंगे। इसलिए मूल चीज़ यह है कि उन्हें शिक्षित करके इस लायक बनाया जाए कि वे आगे चलकर नौकरी पा सकें। इसलिए संसद ने सर्वसम्मति से इस संबंध में संविधान में संशोधन किया था। पैरा। यह बहुत ही गंभीर मामला है। ऐसा लगता है कि सत्ता पक्ष की सोच बहुत ही साधारण है, सामान्य व्यवहार है। हम बहुत अधिक कानूनी बात पर नहीं जाना चाहते। अन्य पिछड़ा वर्ग के छात्रों को जो सुविधा देने की बात हो रही है, अगर इस वर्ष उन बच्चों को वह सुविधा नहीं मिलती है तो वास्तव में यह दुर्भाग्य होगा। हम चाहते हैं कि सरकार इस बात को बहुत गंभीरता से ले ताकि आपस में कोई विवाद न हो। जो एक सही नीति तय हुई है उसके हिसाब से हम लोग मिलकर काम करें और यह संदेश यहाँ से न जाए कि हम बटे हुए हैं। पूरा सदन इस विषय पर एक है, परंतु दुर्भाग्य है कि जिस ढंग से न्यायालय में हमें अपनी बात रखनी चाहिए थी उस ढंग से हम नहीं रख पाए। हम चाहते हैं कि अतिशीघ्र इसका फैसला किया जाए और इसे राजनीतिक मुद्दा न बनाया जाए।
मुझे ऐसा लगता है कि वास्तविकता की ओर न जाकर राजनीतिक मुद्दे के हिसाब से इस काम को लिया जा रहा है। मेरा आग्रह है कि बच्चों का भविष्य खराब न हो और जो सुविधा देने की बात है उस पर सरकार अपनी स्पष्ट राय दे। पैरा महोदय, यह बहुत ही गंभीर मामला है और जहां तक न्यायपालिका द्वारा दिए गए रोक आदेश की बात है, मैं उस आधार पर नहीं कह रहा हूं। जब अकादमिक सत्र शुरू होता है उस समय आईआईएम और आईआईटी में दाखिले का यह मामला आ गया है और एक तरह की दुविधा बन गई है। ऐसे में सरकार को इस सदन द्वारा पारित किए गए कानून के आधार पर अपना पक्ष अच्छी तरह रखना चाहिए और दूसरी तरफ यह विवादित मामला नहीं होना चाहिए। विराम। हमारे देश में आरक्षण के नाम पर एक हिस्से को दूसरे हिस्से को अलग करके लड़ाने की कोशिश की गई है। हम सदन में जैसे एक साथ हैं, पूरे समाज में भी वही स्थिति पैदा होनी चाहिए। विराम। दाखिले के समय यह जो रुकावट आई है उससे बहुत से साधारण वर्ग के और पहले से ही आरक्षित वर्ग में आने वाले लोगों को भी दिक्कत हो रही है। इसकी वजह से अकादमिक सत्र में नुकसान नहीं होना चाहिए, क्योंकि इसके साथ ही रोजगार का भी साधन जुड़ा हुआ है। विराम। इसलिए मैं सरकार से निवेदन करूंगा कि जल्द से जल्द इस पर फैसला ले और स्थिति को बेहतर बनाए। विराम। तो दोस्तों, ये थी हमारी आज की महत्वपूर्ण एवं परीक्षा उपयोगी Dictation, जो कि 50 Dictation की सीरीज़ का पांचवा भाग थी और जिसकी गति 90 शब्द प्रति मिनट की थी। आशा करते हैं आप सभी को ये Dictation पसंद आई होगी, तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में कमेंट करें और अब तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। धन्यवाद।